Hello everyone, welcome back to the channel. तो आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि इस भाई साहब ने क्या हरकत करी है। ये भाई साहब है जो इनको हॉस्पिटल लेके जाना पड़ा था, ये इंजर हो गए। इसके जो दो आगे के पैर है ना, इनमें चोट लगी थी, मतलब ये थोड़े टेढ़े पैर रख रहा था। तभी हमने ये मेरे रूम के अंदर घास घूस बिछाई थी, वो जो आपने अभी वीडियो इससे पहले आई थी। तो हुआ यूँ था कि मैं सो रही थी और मम्मी आ, किचन में काम कर रही थी और इसके लिए कुछ खाना खुना बना रहे थे। तो इसको पता चल गया इसका खाना बन रहा है, तो ये बेड से कूद गया और इसको कूद के, तो ये अभी बच्चा है, इसको पता नहीं चला, तो इसके जो ये पाव है ना, पाव, इनमें चोट लगी, मतलब ये ठुक गए पैर। तो अब ये पैर को ना निकाल के रखने लग गया, मतलब वो आपको आपको मैं दिखाऊंगी किसी वीडियो में। तो उसके बाद फिर इसको ना हॉस्पिटल, पहले तो हमने सोचा कि कोई नहीं ऐसे ही रख रहा होगा, बैड मैनर्स होंगे या फिर गलत पोस्चर की वजह से ये सारी चीज़ें कर रहा होगा ये, लेकिन गलत पोस्चर नहीं था ये। हमें तीन चार दिन बाद, दो तीन दिन बाद पता चला कि गलत पोस्चर की वजह से कुछ भी नहीं हो रहा, इसके चोट लगी हुई है। अब हमें फिर थोड़ा शक तब हुआ जब ये बेड पे चले तो तो ये सीधा चल रहा, बेड पे या मैट पे बिल्कुल सही चल रहा है, लेकिन जब इसको फर्श पे चलना होता था तब फिर ये पैर को यूं रखने की बजाय यूं रख रहा, मतलब ये चीज़ यूं निकाल के रख रहा है ऐसे पैर। तो फिर हम इसको डॉक्टर के लेके गए, पहले दिन डॉक्टर के पास लेके गए, वहाँ पे उन्होंने बोला एक्सरे करवा लेना। तो अगले दिन छुट्टी थी तो हमने एक्सरे नहीं करवाया, हम मंडे को कल इसको फिर से हॉस्पिटल लेके गए थे। तो वो आप क्लिप्स देखो।
ये जो चीज है इसकी, ये पाँव के एकदम ऐसे करके ऐसे कर देता है, और यहाँ पे जो ये चीज है ना, इसको दबाते हैं ज्यादा हाँ तो रुकता है ये।
पाँव उसको,
तो अब इसका पाँव कहाँ लगा है, क्या हुआ है, वो अपडेट एक बार थोड़ी बाद में दूंगी।
सूट साट पहन के जा रहा है भाई साहब,
हाँ, और ये जा रहा है, इसमें इसके कपड़े हैं भाई साहब के, क्योंकि हॉस्पिटल जा रहे हैं, वो प्रिकॉशन हम लेते हैं, आप लोगों को पता ही है। तो आ जाए वो नीचे तक,
नीचे तक विदाई करके आओ इसकी।
हाँ गेट बंद करना, यही देख लो इसकी शराब।
पापा <laughs> अब क्या हुआ, फंसे क्यों अभी?
गोदी बैठा है ना।
चलो जाओ, बाय। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबसे एक टॉपिक के बारे में डिस्कस करना चाहती हूँ जिसका नाम है हिप डिस्प्लेसिया। हिप डिस्प्लेसिया हमारे डॉग्स में बहुत कॉमन डिसीज़ है और ना इसका भी इंडिया में एक प्रॉपर, मतलब ज़्यादा कोई क्योर है नहीं इंडिया में। तो उसके लिए हमारी ये जो कंपनी है LOVEPLUSPET, इसने एक बेल्ट बनाई है जो हिप डिस्प्लेसिया में हेल्प करती है डॉग्स को। मतलब अगर हमारा डॉग इस बेल्ट को पहनता है तो उसको ना हिप डिस्प्लेसिया होता है, और अगर किसी को होता है तो उसको भी हेल्प मिलती है रिकवर करने के लिए। बहुत अच्छे मटेरियल से बनी हुई है, ब्रीदेबल मटेरियल है इसका, कंफर्टेबल है, पहनने में बहुत कंफर्टेबल है और सुंदर भी लगती है पहनी हुई। जैसे आप हमारी वीडियो में देख रहे हो, ये गोल्डन रिट्रीवर ने इसको पहना हुआ है, इसमें ये बहुत अच्छी भी लग रही है और बहुत कंफर्टेबली इसने पहन लिया था, इसको ज़्यादा कोई दिक्कत भी नहीं आई थी। ये जो बेल्ट है ये बहुत ज़्यादा हेल्प करती है बैक पेन से रिलीफ करने में, या फिर अगर बैक में कोई वीकनेस हो उससे रिलीफ होने के लिए।
काफ़ी हेल्पफुल है ये हमारे डॉग्स के लिए। और आप इस वीडियो में देख सकते हो कि हमारे गोल्डन रिट्रीवर कितने अच्छे से इसको पुल अप कर रहा है और कितना कंफर्टेबली खेल रहा है।
सो, दोस्तों, बेस्ट तरीका है अपने डॉग्स की हिप डिस्प्लेसिया या हिप्स की हेल्थ को बेटर करने के लिए। और आपने देख ही लिया है कैसे ये अपनी रजिया के ऊपर कितनी सुंदर लग रही है ये। सो, इंडिया के अंदर इतने प्रोडक्ट्स है भी नहीं जो इस चीज़ को अपनी जो हिप डिस्प्लेसिया है या फिर इनके पास और अच्छे प्रोडक्ट्स भी है। इनकी वेबसाइट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, तो ज़रूर चेकआउट करो एक बार और वहाँ से ये प्रोडक्ट ज़रूर बाय करना।
अंदर आ गए थे, मैडम को दिखा दिया था डॉक्टरनी को, और उन्होंने कहा कि एक बार इसका एक्सरे करवा लो। तो एक बार एक्सरे करवा रहे हम। ये एक्सरे का सेक्शन है, इधर जा रहे हैं
कहते ही मैं आए हुए हो
लुवास में। तो चलो एक बार इसका एक्सरे करवा के फिर बताते हैं। ये है एक्सरे मशीन, ये आगे, और इसको यहाँ पे एक्सरे करवा दिया है इसका। एक बार अभी डॉक्टर साहब रिपोर्ट बताएंगे।
देवद्री।
चेक कर लिया है इसको, चेक करवा दिया और कोई प्रॉब्लम नहीं है इसके। ये जो बेड से गिरा था ना, तो ये ठुक गया था इसका। एक डॉक्टर ने कह रही है कि ये ठुक गए इसके पाँव, तो इसको रेस्ट करवाना है अभी पंद्रह बीस दिन, ज़्यादा घुमाना नहीं है, तो उससे वो जो दर्द है वो ठीक हो जाएगा। कुछ मेडिसिन लिखी है तो मेडिसिन ले लेंगे और उसके बाद फिर ना ना वो नहीं है।
बाकी कोई इंजरी उंजरी कुछ नहीं है इसके,
चलो मिलते हैं फिर।
कोई हैंडल ही नहीं है मेरी बेटी का।
और अब ये सब होने के बाद इसका हमने सब कर दिया। अब इसको हम बेड पे ही रखते हैं, पट्टी इसकी बंधी रहती है। अब ये थोड़ा ठीक होने लग रहा है, मतलब बेड पे सही पैर रख रहा है ये। बाकी इसको शरारत तो ये वैसे ही करता है जैसे पहले करता था। इसकी शरारतों की भी मेरे साथ बहुत शरारत करता है, परेशान करता है ये। ये देखो, रुको एक सेकंड, क्या कर रही है तू, क्या कर रही है थोड़ी, आजा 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 थोड़ा। कौन है यहाँ पर, कौन है ये यहाँ पे, देख कौन है, देख सामने थोनू देख। तो फिर ये सब हुआ इसका। बट ये ये बहुत शरारती इंसान है, बहुत ज़्यादा। अच्छी बात है, पूरे दिन खेलता रहता है, लेकिन रात को बहुत दुखी करता है, मेरे को सोने नहीं देता।
देखो भाई, देखो हमारी बांदरी को देखो, क्या अच्छे खेल रही है ये। अरे इधर इधर मटकी ले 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 ले। ये देखो क्या डाल रखा हमने, बेर के बेर के काकड़े डाल रखे इसके अंदर, बेर के बीज। ये ले ले, क्या करेगा इसका, क्या करेगा? देखिए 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 देखो देखो देखिए।
बेड पे लाएगा।
ओ देखो देखो क्या करता है इसका। ले मेरे को दे, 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 तो छुपाऊंगा। मेरे को दे मटकी और मेरे को दे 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 भाई दे भाई दे। ये ले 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 मटकी ले, इधर इधर, और उधर नहीं हीरो, अरे हीरो उधर नहीं, इधर नहीं, इधर नहीं, इधर नहीं। भाई इसकी शरारतों की वजह से भाई साहब बेड से नीचे कूद गया और इसको डॉक्टर को चेक करा के लाया। डॉक्टर ने भी इसको बताया कि गर्म पट्टी बांधो इसके पाँव के दोनों पैर का, ये दोनों पैर का गर्म पट्टी बंध रही है, देख सकते हो आप। ये देखना इस बांदरी के को दोनों दोनों पैर फुड़वा लिए इसने, ठुक गए इसके पैर नीचे गिरने की वजह से। शरारतें थू थू नाम भी नहीं है कम होने के। देख लो इसके हालात, ये देख लो इसके हालात, इसको कोई असर नहीं बेवकूफ का। एक तरह को चोट लग रही है एक ना है, कोई मतलब नहीं, कोई मतलब नहीं इसको। इस, इसके पाँव मुड़ गए, बल्कि इस बांदरी के पाँव मुड़ गए, हमारी बांदरी के ये पाँव ज्यादा मुड़ गया इसका, ऐसे ठुक गया जैसे नीचे गिरते हैं कॉर्नर से, तो ऐसे ठुक गए।
गाइस ये देखिए तरीका, देखिए इसके बैठने का। गाइस देखो, मम्मी देखो थोर कैसे बैठता है,
तोलू ए थोड़ी कैसे बैठी मैं बेटी, कुछ मत, यहीं पे यहीं पे यहीं पे यहीं पे यहीं पे यहीं पे बट्टू, यहीं पे यहीं पे।
फिर कूद देगा ये। फिर से बैठाओ थोड़ी इधर देख।
थोर भाई थोर, ये देख।
ये देखो गाइस इसका घंटा।
पीछे छोड़ इसको भागता हुआ देखिए कैसे बजाता।
हाँ, इसके नजर के धागे में मैंने घंटा बांध दिया हुआ, देखना इसको कैसे पकड़ेगा। रिवर्स गियर में चल रहा है।
दे दे पड़
इस साइड, सॉरी इस साइड चल। अब आएगा रिवर्स गियर में आएगा, फिर से आएगा रिवर्स गियर में। आ गया। Very playful this dog is.
दे दे गिरना जाओ गिरना जाओ। क्या हुआ बिट्टू, क्या हुआ? देख देख गिरी ना बिट्टू, गिरी ना, पहले भुगत रहा तेरा गिरना।
पैर पुड़वा लिया। अब ये पैर यूं रख रहा है थोड़े दिनों के लिए। मैं क्या बोल गई।
सो, दोस्तों कई दिनों बाद व्लॉग में आया हूँ भाई, और आप मेरा हेयर स्टाइल और ये देख के अजीब सा लग रहा होगा आपको भाई, पर आ, मैं इस वीडियो में आना नहीं चाह रहा था। नेक्स्ट व्लॉग में मैं आपको थोर के साथ रिएक्शन दूंगा कि सबसे पहले मैंने जब थोर को देखा तो कैसा लगा था, ठीक है। बट इस वीडियो में इसलिए आना जरूरी हो गया आप लोगों को थोड़ी चीज़ें क्लियर कर दें। हाँ, ये जो इसके पैरों पे चोट लगी है, ये एक बार हमने चेक करा कि कहीं ये शुरू से तो नहीं थी, तो आप लोग सारे लोग इसके प्रीवियस व्लॉग देख सकते हो। ये बिल्कुल सही पोस्चर रखता है, पैरों में इसके कोई दिक्कत नहीं है। मैंने बहुत अच्छे अच्छे जिनको नॉलेज है उन सबको इसकी वीडियोस भी दिखाई थी। परफेक्ट बच्चा है ये, इसके अंदर कोई भी पहले से कोई दिक्कत नहीं थी। सो ये क्या हुआ, ये मम्मी और के साथ खेल रहा था, तो मम्मी और ने ध्यान मतलब वो काम और कर रहे थे, और ये शरारती बहुत है, ये बेड पे से गिर गया, कूद गया था गिर गया। और कई बार क्या होता है कि पपीज कूद जाते हैं, बॉडी का सारा वेट इसके पैर अगले पैरों पे आ गया, इसने वो पैर रखे थे, और वो कई बार अपने अपने खुद के भी पैरों में हो जाता है ना, मसल में पेन हो जाता है, तो इस वजह से ये पैर थोड़ा खेलते खेलते ये टेढ़ा रखने लग गया कि भाई इसको पेन हो रहा था। ध्यान वो नहीं दिया गया इतनी आसानी से, इस वजह से एक दो दिन निकल गए। फिर उन्होंने देखा मम्मी और ने कि यार ये पैर थोड़ा सा ऐसे रख रहा है, जैसे अपने पैर में अगर दर्द हो तो आप पूरा पैर नहीं रखते, ताकि आप यूँ सोचते हो उस पैर पे बॉडी वेट ना आए, इस वजह से आप थोड़ा सा पैर ऊपर नीचे करके रख लेते हैं। तो ऐसे ही ये करने लग गया था। तो इसके बाद फिर इसको चेक करा, एक्सरे उक्सरे करवाया, तो कोई भी फ्रैक्चर नहीं है, कुछ भी नहीं है। तो डॉक्टर ने यही बताया कि बिना, हमने नहीं बताया था डॉक्टर को ये हुआ, वो कहते हैं ये गिरा हुआ है या गिर गया था या इसको चोट लगी है पैर पे या ये बेड वुड से गिरा है। तो मम्मी कहती है हाँ ये बेड से गिरा था। तो डॉक्टर कहते हैं कोई नहीं, ये मसल में पेन हो जाता है और छोटा पपी है, इसको पता नहीं है, इसको सिर्फ खेलना आता है। और आपने देखा होगा कि कई क्लिप्स में ये बहुत ज़्यादा खेल रहे हैं, मम्मी और भी इसके साथ खेल रहे हैं। वो तब खेल रहे थे जब ये डॉक्टर को नहीं दिखाया था, उससे पहले की क्लिप्स है ये बीच में। अब क्या है, अब इसकी सिचुएशन मैं बता देता हूँ, नेक्स्ट व्लॉग में भी पता चल जाएगी आप लोगों को। बाकी अब इसकी सिचुएशन बहुत ठीक हो गई है, मतलब ऑलमोस्ट फोर्टी परसेंट रिकवरी हो गई है इसकी। आ, ये बेड के ऊपर बिल्कुल अच्छी तरीके से पैर रख रहे हैं, तो बेड पे और जो इसका कारपेट है, तो ये धीरे धीरे ठीक हो जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है, हो जाता है छोटी मोटी चोट तो खेलते खेलते बच्चों को लग जाती है। हाँ भाई, ये जो प्रोडक्ट है इसे ज़रूर एक बार चेकआउट करना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वेबसाइट है, इसे ज़रूर चेकआउट करो, बहुत सारे अच्छे अच्छे प्रोडक्ट है। हाँ, और कमेंट सेक्शन में बताइए कि आप लोगों को कौन से टॉपिक पे वीडियो देखनी है। मैं आप लोगों के साथ नेक्स्ट व्लॉग में वो वीडियो शेयर करूंगा जब मैंने थोर को सबसे पहले बार देखा था, और अपना एक्सपीरियंस भी बताऊंगा। अगर आप वो व्लॉग देखना चाहते हो तो इस वीडियो पे हमारे थ्री थाउजेंड लाइक्स कर दो, ठीक है। चलो नेक्स्ट व्लॉग में मिलेंगे, ओके बाय बाय।